आज हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट चीजों के उपर बात करेंगे वह है पाकिस्तान से यह पाकिस्तान में जो टीटीपी अटाक हो रहा है ना वो पाकिस्तान साइड में जो टीटीपी है वो अटाक कर रहा है तालिबन पाकिस्तान ठीक है वो लोग पाकिस्तान का स्वाइल यूज करता है करके वो पाकिस्तान का सिक्यूरिटी फोर्स हो सकता है आर्मी ओफिस होता है इवन सिविलियन को भी अटक करते है पॉलिटीशन को भी अटक करता है ठीक है बट देयार मदब वो विदिन पाकिस् पाकिस्तान है नहीं है वो तालीबानी है सिर्फ तालीबान का जो में दो ही ग्रूप है एक है जो आफगानिस्तान में जो वहां पे अभी गद्धी में बैटा हुआ है ठीक है और ये पाकिस्तान जो बोलता है कि जनाब हजूर हमा आ गये हैं ये ऐसे भिकारी के रजाए और वो जो सजदा करता है न सब जाता है जाके सजदा करता है अफगानिस्तान के सामने और इस बेवकुफ ने बोल झा कि टीटीपी को अफगान सौयल में है इस बेवकुफ को कोन समझाएगा आप्गेकं और इसके उपर Taliban हो गया गुसा Taliban ने बोल दिया कि इस्लामिक एरबरेट ऑफगानिस्तान थेके थो आपने उनका जो मिनिस्टर है ऐखिंए मुल्ला उमर उन्होंने ये बोल दिया था कि देखिये आफगानिस्तान है ना वो सीरिया की तरह नहीं है जो इसराइल कभी भी उटके अटाक कर लेता है वो अलग चीज है लेकिन उन्होंने वो ऐसा ड्रॉ किया था और बहुत जगा हमने देखा था कि 1971 का जो सरेंडर था ना वो पिक्चर उन्होंने यूज किया था इंडिया जब पाकिस्तान को रिस्पॉंड करने के टाइम पर यहां पर यह पिक्चर अबलबल नहीं है इसने इन्होंने दिया नहीं है यह तो सबको पता होगे जब पाकिस्तान ने जग्जित सिंग अरोरा के सामने पाकिस्तान को मौक कर दिया था मताब रिस्पॉंड करने के टाइम पे तो इस वीडियो में हम लोग थोड़ा एक दो पॉइंट्स डिस्कस कर लेते के ऐसा क्यों हुआ फर्स जो पॉइंट है आप इसको देख लीजिए यह पता पता नहीं पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मिंगे मारा मारी चल रहा है ठीक है अराम से मारा मारी चल रहा है यहां पे अब कूद गया है युनाइटेट स्टेट अफ अम्रेकान आपको पता होगा यह इमरान खान ने बोला था जब यूसे ने बेस मांगा था ना कि आपकानिस्तान में जितना टर्रेजिस्ट है उनको हम मारने के लिए हमें बेस दो यह बेबकूब इमरान खान बोल दिया है absolutely not अब इस चोमू को तो यह मतलब पता नहीं होता है कि अच्छा मतलब हाँ या ना बोल लेके भी आउकात लगता है यह लोग है पुरा इंटरनाशनल भिकारी यह किसी को हाँ या ना बोल कैसा सकता है यह उसने बोला ठीक है मुझ उन्हें पैसा लिया फिर अगयं वह उससे पैसा लेगा पैसा लेकर थोड़ा बहुत मारेगा वह अफगरिस्तान में कितना मारेगा नहीं पता मार भी सकता है नहीं पता है यह पार स्था rigorous यह लोग पार्किस लेता है अफगानिस्तान में मान लीजे उसका 10% coupon 90 तो इनdag जन्रलोग कोड के पास चला जाता है तीक है जन्रलोग का प्लॉट हो decision तो करूक हरा llo की छेड़ों कोड़ों ऑपन हो जाएगा इस अब होगा इन लोग prim पच्छे बाहर पड़ते हैं लंडन, USA में, उनका फीजे बढ़ा जाएगा, ठीक है, उनके पास बड़ा बड़ा गड़िया, गड़िया स्टार्ट हो जाएगा, यह सब होगा, यह 90% पैसा से यह होगा, अब जो 10% पैसा माचा है, वो कहां जाएगा, वो 10% माचा है, दो परस 8%, वो 8% पैसा कहां जाएगा, वो बलचिस्तान में अटाइक होगा, बलचिस्तान में अटाइक होगा, पहले यह कश्मीर में होता था, नोटन की, अब तो कश्मीर में बंद हो गया है, वो नोटन की बंद हो गया, तो उधर करेगा, और मुझे एक चीज समझ में नहीं आता पाकिस्तान अफगानिस्तान के लड़ाई में पता नहीं यूएस कहां से आके ऊच जाता है और अल्टिमेटली मार कौन खाता है फिर वो पाकिस्तान फिर से कम मार खाएगा अराम से पाकिस्तान बन गया है मंदिर का घंटा है तो पैसा नहीं ना भी नहीं वो अब हजूर को क करना है बस वही करना है भीक मांगो और भीक मांगे दूसरे के लिए ये दलाल है साला ठीक है अब ये अच्छा ये और एक चीज हुआ था जो मैंने आपको बोला था ना ये जब F-16 का पैकेज हुआ था ना तब इंडिया ने बहुत प्रोटेस्ट किया था कि अच्छा ये ज इंडिया के लिए भी नहीं था क्यों कि इन बेबकूफ को पता है ये लोग और एक बार एटाक करेगा ना फिर से और एक बाला कोट हो जाएगा और पाकिस्तान वो सब अब नहीं चाहता है क्योंकि उसको समझ में आ गया है कि इंडिया में आप तुम एटाक करोगे तो पिकेज था ना ये था अफगानिस्तान के लिए अफगानिस्तान के लिए क्यों नहीं था यूं कि माली यूस बेस ले लेता पाकिस्तान में तो उथना प्लिटिशं नहीं नहीं करता मतला उनलोगों क bargaining ठू कुछरा थे उन लोग के लिए हम लोग 90% दे लेंगे और बागी 10% में काम, अब US को देखिए, US से काम निकालने का मतलब है, ठीक है, पैसा कहा जा रहा है, ना जा रहा है, तो उससे कुछ फरक नहीं पड़ता है, ऐसे ही तो 30 बिलियन दे रहा है, तो पूरा 30 साल से और मुस्ट, तो वो कोई हिसाब नहीं है, तो US को भी फरक नहीं पड़ता है, जिसको मारना है, मारो, US कभी पूछेगा भी नहीं, यह मैंने आपको अब से डिसकस कर लिए, उसके बाद देखिए, और अच्छा, पाकिस्तान में जो अभी जो प्रॉब्लम चल रहा है, उनका फॉरें करेंसी उत इतना, मतलब, क्या बोलू, एक small people है, मतलब, इनका mind small है, ऐसा नहीं है, तो इन लोगोंने क्या क्या क्या, अफगानिस्तान को वीट भीचना था ना, इंडिया से, यह लोग ने नहीं करने लिए, अब इनका देख रही है, 250 ml का दूद, 36 रुपीज में आता है, मतलब, यह इसको 4 से multiply कर लिए, 144 आई आएगा, मतलब, एक लिटर का दूद का दाम है, 144 रुपए है, मतलब, सोचता भी नहीं है, राइस आप सोच लिए, बस यह 100 गम का cost 90 आजाता है, तो आप माल लिए, इसको 10 टाइम से multiply कर लिए, ठीक है, एक के लिए, 190 रुपए, 190 रुपए में राइस, वई, कौन सा राइस यह खाता है, ऐसा राइस तो मुझे भी कभी नहीं मिला, यह अभी प्याज जा रहा है, 7 रुपए है, 7 रुपए है, मतलब, इसको 10 टाइम से again multiply, 70 रुपए है, 70 रुपए प्याज रहा है, उसके बाद यह चोड़ दीजे, सबसे अच्छा दे सबसे पाकिस्तान में problem वही है, जो मरता है, वो common people मरता है, और इन politician, ना army, politician, कोई इसको सोचता भी नहीं इसके बारे में, उसके बाद देखे, इन लोगों का foreign reserve देखे, सबसे कम, मतलब यह default का, और यह जो 5.5, 570 billion है ना, इसमें साइब 3 billion वो सौदिय अरबेका है, और 2 billion चाइना का है, और इसमें से यह जो part है ना, इसको भी यह लोग use नहीं कर सकता, तो मतलब यह सिर्द दिखाने के लिए है, चलो मतलब वो international community के दिखाने के लिए कि हाँ, ठीके, आप इतना पैसा रख लिजे, लेकिन आप use नहीं कर सकते, तो यह bankrupt होने ही बाला है, अब और एक चीज है कि bankruptcy का क्या लुक्साने पाड़ आए, इसके लिए मैं और एक अलग स पाकिस्तान में है, वो पाकिस्तान में है, वो पाकिस्तान में है, वो पाकिस्तान में हमला नहीं करेगा, वो जाके कर रहा है, अफगानिस्तान में, तो उस टाइम ने इंडिया से इंडिया को भी क्रिटिसाइज किया था, क्यूंकि देखें, इंडिया इंडिया उस टाइम तो सब बोल रहा था कि नहीं इंडिया जान बूज के पाकिस्तान को निकालाए थे कि पाकिस्तान को निकालने का ज़रूरत इसलिए था क्योंकि अब यह जो निउस था ना इसको थोड़ा इधर से एड़ अप्टीजे पहले क्या बोला है पाकिस्तान को एफटीएफ से इसलिए निकाला जया कि देखे पाकिस्तान उसके बाद यह मनी लांडरिंग टेरर फैनेसिंग यह सब उसकर करके अफगानिस्तान में जितना नेट र कर पाइगा तो उसी टाइम पर आफगांनिस्तान को मारने के लिए ये यूएस इनॉइटड स्टेट ने पाकिस्तान को यहां से निकाल जाए ये इंडिया ने उच टाइम पे नहीं लिका और अफगानिस्तान में एक प्रॉब्लम है उनके पास बहुत अच्छा रेडर जैमेर ये सब नहीं है ठीक है इवन सेंसर भी उतना अच्छा सेंसर भी नहीं है जो आप उसको माल लेजे कोई थ्रेट आ रहा है उसक आप कैच कर पाएंगे ऐसा कुछ नहीं था कुछ नहीं उनके वाद इवन इंडिग्रेटेड जो इफेंस सिस्टेम होता ना जैसे यूएस में तो थाड है हमारा पास वो